स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। Electrician theory की एक मैराथन क्लास आप इसको कह सकते हैं। अगर आपके एग्जामिनेशंस हो गए हैं तब भी, अगर आपके नहीं हुए हैं तब भी ये क्लास आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें सेकेंड ईयर के हमने वो 65 प्लस एक बोनस क्वेश्चन आपके लिए शामिल किया है। एंड ये वो सभी Questions हैं जो 8 अगस्त से हो रहे हैं आपके एग्जामिनेशंस में लगातार पूछे जा रहे हैं। तो अगर आपका एग्जामिनेशन हो गया तो आप देख सकते हैं कि आपने कैसे Questions आए थे एंड आपने उनको क्या सही किया या गलत। एंड अगर आपके एग्जामिनेशन अभी होने वाले हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट Questions हो सकते हैं, आपके Exam में इनमें से पूछा जा सकता है, क्योंकि 8 तारीख से लेके अभी तक का जो हमने एनालाइज किया यही Questions रिपीट होकर बार बार पूछे जा रहे हैं। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आप लोग हिट कर लीजिएगा, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे। एंड साथ ही हमारा टेलीग्राम चैनल है Tech Study ITI, आप चाहें तो वहाँ भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। एंड वीडियो प्लीज़ पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। और वीडियो में पैंसठ क्वेश्चन है, प्लस लास्ट का एक क्वेश्चन आपके लिए है जब बोनस क्वेश्चन, उसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में करना है। जिसका भी सही आंसर होगा हम उस पर लाइक और रिप्लाई जरूर करेंगे। Questions को जल्दी जल्दी करेंगे क्योंकि समझा समझा के हमने पार्ट वाइज जो कराया था इसमें थोड़ा हम लोग जल्दी करने की कोशिश करेंगे। एक क्वेश्चन ये जो कि लगभग रिपीट हो रहा है, which resistor use to measure light intensity, प्रकाश की तीव्रता को मापने के लिए किस अवरोधक का उपयोग किया जाता है? VDR, NTC, PTC या LDR। Right answer आपका LDR। ये ऑप्शंस आपको एग्जामिनेशन में ऊपर नीचे होके मिल सकते हैं, ठीक है। एंड दूसरा एक चीज़ जो CBT exam हो रहे हैं आपके, आप हो सकता है एक ही कमरे में Electrician 2nd year के अगर 10 कैंडिडेट बैठे हैं तो दसों में कुछ क्वेश्चन कॉमन हो सकते हैं, कुछ क्वेश्चन अलग भी हो सकते हैं। ऐसा Exam इस बार हो रहा है, ठीक है, इवन एक ही शिफ्ट में। अगला क्वेश्चन है which is a passive component, बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है ये। इसमें से निष्क्रिय घटक कौन सा है? तो निष्क्रिय घटक है इसमें से आपका कैपेसिटर। कौन सा है? राइट आंसर है डी आपका कैपेसिटर। नेक्स्ट एक ये क्वेश्चन इसी से मिलता जुलता, मतलब इसी से related, which is an active component, active component, ठीक है। सक्रिय घटक कौन सा है? इंडक्टर, रजिस्टर, कैपेसिटर या ट्रांजिस्टर। तो यहाँ पे ट्रांजिस्टर आपका राइट आंसर। ये तीनों आपके क्या हैं? पैसिव कंपोनेंट्स हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन ये भी कई बार उन्नीस इवन अठारह तारीख को भी पूछा गया था, what is the name of the symbol, इस सिंबल का आपको नाम बताना है। तो क्या है? एंड गेट का सिंबल, लेकिन यहाँ आउटपुट आपको क्या मिल रहा है? ए बी ऊपर एक लाइन बार, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका? टू इनपुट नैंड गेट हो गया आपका, ठीक है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है, which is the advanced version of power electronic component use in the output stage in drive, मतलब ड्राइव के आउटपुट चरण में उपयोग किए जाने वाले पावर इलेक्ट्रॉनिक घटक का उन्नत संस्करण कौन सा है? तो वह है आपका IGBT। अगला एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है SCR का मुख्य अनुप्रयोग कौन सा है? तो SCR का मुख्य अनुप्रयोग होता है स्पीड कंट्रोल ऑफ मोटर्स, यानी मोटरों की गति का नियंत्रण। सीरियल नंबर हमने इसलिए नहीं चेंज किया है, आपके फोर्थ सेमेस्टर के PDF के ही सीरियल नंबर्स हैं, ठीक है, जिससे आपको लगे हाँ उसी PDF के Questions हैं। एक ये भी क्वेश्चन आपसे खूब पूछा जा रहा है कि ट्रांजिस्टर सर्किट में क्या फंक्शन है ये, तो ये फंक्शन आपका है स्विचिंग का। राइट आंसर क्या है आपका यहाँ पे? स्विचिंग फंक्शन है ये।
नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपका 66 कई बार पूछा गया, how does the depletion region behave, रिक्तीकरण क्षेत्र कैसे व्यवहार करता है? तो कोई भी डिप्लीशन या रिक्तीकरण वाला जो रीजन है वो एज अ इंसुलेटर बिहेव करता है, कुचालक के रूप में बिहेव करता है। आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा अगर आप एग्जामिनेशन दे चुके हैं तो ये Questions आए थे या नहीं, जरूर आए रहे होंगे। नेक्स्ट एक क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है, which cable ties are use to bunch the wires, तारों को गुच्छा करने के लिए कौन से केबल बंद उपयोग किए जाते हैं? तो वो हैं आपके नायलॉन टाइज। ठीक है, राइट आंसर क्या हो गया आपका? नायलॉन टाई। एक क्वेश्चन ये भी पूछा जा रहा है खूब, which circuit the limit switches are use, मतलब किस सर्किट में लिमिट स्विच का प्रयोग किया जाता है? तो जो लिफ्ट की सर्किट होती है उसमें लिमिट स्विच का प्रयोग किया जाता है। लिमिट स्विच के बेसिस पे ही डिसाइड होता है कि अभी लिफ्ट कहाँ पहुँची, वहाँ रुकेगी, कहाँ जाना है, फिर उसे इसके आधार पे वो काम करती है। एक क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है आपका 19 number, which is the correct sequence operation of contactors for operating automatic star delta starter, यानी स्वचालित स्टार डेल्टा स्टार्टर के संचालन के लिए संयोजकों के सही अनुक्रमण का संचालन आपको बताना है। ठीक है, सही क्रम कौन सा है? तो इसका एक शॉर्टकट आप याद कर लीजिए, एस एम टी डी। ठीक है, star main timer then delta. ठीक है, राइट आंसर क्या है आपका? Star main timer delta. अगला क्वेश्चन है, which device controls the operation in sequential control systems, 3 star आप इसको दे सकते हैं, कई बार ये भी पूछा गया है। तो यहाँ पे है टाइमर जो है आपका वो सिक्वेंशियल ऑपरेशंस जो है उसे कंट्रोल करता है। कौन कंट्रोल करेगा? टाइमर। 108 नंबर क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है, which drive is classified according to mode of operation. ठीक है, ऑपरेशन के मोड के अनुसार किस ड्राइव को वर्गीकृत किया गया है? Group drive, manual drive, individual drive या continuous duty drive. Right answer आपका option D, continuous duty drive. BOP का पूरा नाम बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, basic operational panel. Right answer क्या है आपका? बी, बेसिक ऑपरेशनल पैनल। ये भी कई बार पूछा जा रहा है। What is the purpose of LCD on basic operator panel in DC drive, मतलब जो बीओपी है उसमें जो डीसी ड्राइव में आपका क्या है, एलसीडी का उद्देश्य क्या है, जो एलसीडी लगी होती है। तो एलसीडी का बेसिकली उद्देश्य होता है मॉनिटर द पैरामीटर, जो पैरामीटर्स हैं उसको मॉनिटर करना। ठीक है, अगला क्वेश्चन है व्हिच डिवाइस कंट्रोल्स, ये भी 18 तारीख को आपका पूछा गया था सेकेंड शिफ्ट में, which device controls the speed of AC motor in AC drive. AC drive में एसी मोटर की गति को कौन सा उपकरण नियंत्रित करता है? ये है राइट आंसर आपका micro processor based electronic device. ठीक है, माइक्रो प्रोसेसर पे आधारित इलेक्ट्रॉनिक उपकरण जो है वो उसे कंट्रोल करता है। अगला क्वेश्चन एक यूपीएस का फुल फॉर्म, बहुत ही सिंपल सा फुल फॉर्म है, uninterrupted power supply. Right answer क्या हो गया आपका? Option D, uninterrupted power supply. एक ये भी क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ एंड ये आपके थर्ड एंड फोर्थ सेमेस्टर दोनों में है। इन्वर्टर का कार्य कौन सा है? तो आप सभी को पता है इन्वर्टर क्या करता है, डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है।
अगला क्वेश्चन है what the purpose of output transformer in inverter. ये भी आपको 18 तारीख की सेकंड शिफ्ट में पूछा गया क्वेश्चन है कि इन्वर्टर में आउटपुट ट्रांसफार्मर का उद्देश्य क्या है। तो आउटपुट ट्रांसफार्मर आपका एसी जो एम्पलीफायर से आपको मिलती है उसे क्या करता है, स्टेप अप करता है। एम्पलीफायर से जो एसी मिलता है उसे, ठीक है, उसे क्या करता है, वो स्टेप अप करता है। राइट आंसर आपका option C, step up AC from amplifier. एक ये क्वेश्चन तो आप कह सकते हैं कि ये कम से कम अगर 10 दिन पेपर हुए तो 5 दिन जरूर पूछा गया है कि where square wave inverters are use, जो स्क्वायर वेव इन्वर्टर्स हैं उनका उपयोग कहाँ किया जाता है, तो उनका उपयोग हम लोग जनरल लाइटिंग में करते हैं, option number D. Hundred number hundred seventy three है which is the non conventional energy source. इसमें गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत कौन सा है, गैर पारंपरिक कौन सा है, विंड आपका जो है ये गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत है, हवा। एक ये भी क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है कि इसमें ये जो एक्स पोर्शन है इसका आपको नाम बताना होता है। तो हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट में अगर एक्स का हम नाम देखें तो ये होता है हमारा सर्ज टैंक। क्या होता है, सर्ज टैंक। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी। 182 नंबर कई बार रिपीट हुआ है, स्टीम पावर स्टेशन में बॉयलर का उद्देश्य 18 तारीख को सेकेंड हाफ में भी पूछा गया था, चौदह बारह या तेरह तारीख में भी पूछा गया था। तो स्टीम पावर स्टेशन में बॉयलर का आपका उद्देश्य होता है वाटर को स्टीम में कन्वर्ट करना। बॉयलर में हम क्या करते हैं, पानी को स्टीम में कन्वर्ट करते हैं। नेक्स्ट है किस प्रकार का बिजली संयंत्र अधिक कुशल है, मतलब which type of power plant is more efficient. तो आपका जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक यानी पन बिजली जो पावर प्लांट होता है वो सबसे ज़्यादा एफिशिएंट माना जाता है। अगला क्वेश्चन एक पूछा जाता है कई बार, बायोगैस का मुख्य घटक कौन सा है? बायोगैस का मुख्य घटक होता है आपका मीथेन। नेक्स्ट है which electric lines connect the substation to distributors in distribution system. वितरण प्रणाली में वितरकों के लिए सबस्टेशन को कौन सी विद्युत लाइन जोड़ती है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है feeder, option number A. Question number two one one, दो सौ ग्यारह है, what the name of line insulator. इस लाइन इंसुलेटर का नाम क्या है? तो ये है आपका सस्पेंशन टाइप का इंसुलेटर। कैसा इंसुलेटर है? सस्पेंशन यानी लिनम्बर प्रकार का इंसुलेटर है। एंड एक आपका बहुत ज़्यादा पूछा जाता है जो आपका इस तरह से साइड में रहता है, जिसे हम साइकिल टाइप इंसुलेटर कहते हैं, उसका भी फिगर आपसे कई बार पूछा गया है। अगला एक क्वेश्चन है, which is the permissible load for lighting sub circuit in domestic wiring as per I E rules. I E नियमों के अनुसार घरेलू वायरिंग में सब सर्किट को जलाने के लिए अनुमेय भार कौन सा है? तो अनुमेय भार वहाँ पे होता है आपका 800 वाट। ये आपका अभी 19 या 20 तारीख के Exam में पूछा गया है, ठीक है। अगला एक क्वेश्चन है, which type of insulator is used for terminating on corner post. ये भी क्वेश्चन आपका 18 तारीख को सेकेंड हाफ में था। लाइन समाप्ति पर खंभे के लिए किस प्रकार के लाइन इंसुलेटर का उपयोग किया जाता है? तो राइट आंसर आपका साइकिल इंसुलेटर।
नेक्स्ट है what is A C S R stands for, very important question, कई दिन ये भी पूछा गया। तो ए सी एस आर का फुल फॉर्म है आपका एल्यूमिनियम कंडक्टर स्टील रेनफोर्स्ड, ठीक है, aluminium conductor steel reinforced. Next है which relay hold their contact in position after power is cut off. Power cut off के बाद कौन सी रिले अपने संपर्क को स्थिति में बनाए रखते हैं, तो ऐसे रिले को हम लोग कहते हैं लैचिंग रिले, ठीक है। राइट आंसर क्या हो गया आपका, option D latching relay. Next very important question, 2021 में भी 22 में भी पूछा ही जा रहा है कई बार, how the rupturing capacity of circuit breaker is rated. Circuit breaker के टूटने की क्षमता का मूल्यांकन कैसे किया जाता है, तो वो मूल्यांकन हम लोग करते हैं एमवीए में, ठीक है। अगला क्वेश्चन 241 है, what the purpose of trip coil used in circuit breakers. 18 तारीख को भी पूछा गया ये एंड 19 को भी पूछा गया है। तो सर्किट ब्रेकर्स में ट्रिप कॉइल का उद्देश्य क्या होता है, वो उद्देश्य होता है रिमोट ऑपरेशन के लिए। किसके लिए होता है, रिमोट ऑपरेशन के लिए। नेक्स्ट एक नंबर क्वेश्चन, अब ये थर्ड सेमेस्टर के आपके क्वेश्चन, अभी तक हम लोग फोर्थ का कर रहे थे क्योंकि फोर्थ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं एंड इसीलिए स्पेशली हमने एक आपके लिए 65 क्वेश्चन से ज़्यादा का वीडियो प्रिपेयर किया सो that आपको पता चल सके कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं एंड कैसे रिपीट हो रहे हैं, कितने सिंपल सिंपल क्वेश्चन आ रहे हैं। एंड जिन्होंने एग्जाम दिया होगा ऑफकोर्स उन्हें आसान ही लगा होगा पेपर, और अगर आप लोग अभी देने जा रहे हैं तो आपको भी आसान ही लगेगा। बस वीडियो पसंद आ रही तो आप लोग बस लाइक करते जाइए वीडियो को। पहला क्वेश्चन यहाँ पे है सीरियल नंबर 1, मतलब आपका सेमेस्टर 3 का, what the name of the part marked as X in DC generator. तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं कम्यूटेटर रेजर। ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है। डीसी जनरेटर में एक्स के रूप में चिन्हित भाग क्या है, ये ये है आपका पोल सू, ठीक है। इसका काम भी पूछा जाता है जो कि शायद आगे हमने शामिल किया होगा क्वेश्चन। नेक्स्ट पूछा जाता है गतिरू गतिशील रूप से प्रेरित ईएमएफ के लिए सूत्र क्या है। तो गतिशील रूप से प्रेरित जो है डायनेमिक इन डायनेमिकली इंड्यूस्ड जो ईएमएफ है उसका फार्मूला होता है B L V sine theta volt, ठीक है। क्या होता है, B L V sine theta volt. Next, how many parallel path in duplex lap winding of a 4 pole DC generator. एक 4 पोल डीसी जनरेटर के डुप्लेक्स लैप वाइंडिंग में कितने समानांतर रास्ते हैं, तो कितने हो जाएंगे आपके 8। नेक्स्ट है why the armature core of a DC generator is laminated. क्यों एक डीसी जनरेटर के आर्मेचर कोर को पट, पटलित यानी लैमिनेटेड किया जाता है, किस लिए करते हैं, reduce the eddy current loss. जो भंवर धारा हानि है उससे कम करने के लिए हम लोग डीसी जनरेटर का जो आर्मेचर कोर आ, कोर है उसे क्या करते हैं, लैमिनेटेड रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what the reason for DC generator fails to build up voltage. DC generator के वोल्टेज का निर्माण करने में विफल होने का क्या कारण है। क्या कारण होता है विफल होने का, वो होता है आपका जब उसका फील्ड रेजिस्टेंस जो है वो क्रिटिकल रेजिस्टेंस से क्या हो जाए, ऊपर।
अगला क्वेश्चन है, what the name of a generator if its field is connected in parallel with armature. कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। जनरेटर का नाम क्या है यदि इसका क्षेत्र आर्मेचर के समानांतर जुड़ा है, तो ऐसे जनरेटर को हम लोग क्या बोलेंगे? Shunt generator. Right answer option number A, shunt generator. ये क्वेश्चन है, what the purpose of pole shoe in DC generator. पीछे हम लोग बात कर रहे थे, क्वेश्चन आ सकता है, कई बार पूछा गया क्वेश्चन है ये। डीसी जनरेटर में पोल शू का उद्देश्य क्या है? तो पोल शू का उद्देश्य होता है जो फ्लक्स है उसको यूनिफॉर्मली एयर गैप में स्प्रेड आउट करना यानी फैलाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनरेटर में ब्रश बनाने के लिए सामग्री 18 तारीख को, 19 तारीख को दोनों दिन पूछा गया क्वेश्चन है। तो जनरेटर में ब्रश हम लोग बनाते हैं कार्बन एंड ग्रेफाइट का। राइट आंसर है option number B, carbon and graphite. क्यों डीसी जनरेटर अपने अवशिष्ट चुंबकत्व खो देते हैं? DC DC generator are losing their residual magnetism. ठीक है, क्यों खोते हैं? वो खोते हैं आपका जब उनकी डायरेक्शन रोटेशन जो है वेरी ऑफन यानी अक्सर बदलती रहती है, तो उनका अपना जो रेजिडुअल मैग्नेटिज्म है वो खो देते हैं। 36 नंबर क्वेश्चन है, आर्क वेल्डिंग के लिए किस प्रकार के डीसी जनरेटर का उपयोग किया जाता है? ये भी क्वेश्चन आपका 18 तारीख को भी पूछा गया था। तो राइट आंसर आपका differential compound generator. Shunt generator आपका इलेक्ट्रोप्लेटिंग में यूज होता है। कम्युलेटिव जनरेटर आपका कम्युलेटिव कंपाउंड आपका जनरली एलिवेटर एंड लिफ्ट्स में यूज होता है। क्वेश्चन नंबर 40 है, which metal is use to make large capacity DC generator yoke. ये भी क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है। बड़ी क्षमता के डीसी जनरेटर योक बनाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है? कास्ट आयरन का, सॉफ्ट आयरन का, एल्यूमिनियम का या रोल्ड स्टील का? Right answer option number D, rolled steel का। 43 नंबर क्वेश्चन है, एक्स के रूप में चिन्हित स्लॉट का उद्देश्य क्या है? तो इस स्लॉट का उद्देश्य होता है कीवे यानी कुंजी फिट करने के लिए, टू फिक्स द कीवे। अगला क्वेश्चन है, which type of DC generator is used for electroplating process. Electroplating process के लिए किस प्रकार के डीसी जनरेटर का उपयोग किया जाता है? तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग में हम क्या यूज करते हैं? Shunt generator. अगला क्वेश्चन है, which instrument use to measure armature winding resistance. Armature winding प्रतिरोध को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? राइट आंसर आपका केल्विन ब्रिज। कौन सा है? केल्विन ब्रिज। ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कई बार repeated, what is the formula to calculate back EMF in a DC motor. एक डीसी मोटर में ईएमएफ की गणना करने का सूत्र क्या है? तो वो है E B equal to five Z N P upon sixty A. इसके ऊपर कई बार न्यूमेरिकल भी पूछे गए हैं। अगला क्वेश्चन है, what is the name of winding if coil pitch is less than pole pitch. यदि कॉइल पिच पोल पिच से कम है तो वाइंडिंग का नाम क्या है? तो ऐसी वाइंडिंग को हम लोग बोलते हैं शॉर्ट कॉर्डेड वाइंडिंग। ठीक है, राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी।
76 नंबर क्वेश्चन है, which speed control method offers below normal speed in DC shunt motor. एक डीसी शंट मोटर में सामान्य गति से नीचे कौन सी गति नियंत्रण विधि प्रदान की जाती है? तो वहाँ हम लोग प्रदान करते हैं आर्मेचर कंट्रोल मेथड। एंड सामान्य गति से नीचे एंड ऊपर दोनों को अगर कंट्रोल करना है तो आपका Ward Leonard system of speed control. ठीक है, अगला क्वेश्चन है, which insulating materials belongs to class B insulation. कौन सी कुचालक सामग्री श्रेणी बी की कुचालक है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है fibre glass, option number C. ऐसी एक सीरीज और हम आपके लिए ले आएंगे जिसमें हम आपके ईडी के और डब्ल्यूसीएस के करीब आपके 20 20 25 25 क्वेश्चन जो पूछे गए उसको ले आएंगे, जिससे आपको पूरा सेकेंड ईयर का ईडी एंड डब्ल्यूसीएस क्लियर हो जाएगा क्या क्वेश्चन आ रहा है। श्रेणी एफ इंसुलेशन का तापमान 155 डिग्री, कितना? 155 डिग्री। लिफ्ट में किस प्रकार की डीसी मोटर का प्रयोग करते हैं? लिफ्ट में हम लोग यूज करते हैं DC cumulative compound motor, DC संचयी यौगिक motor. Right answer option number D. 103 number question है, which type of instrument use to test the armature winding. Armature winding का परीक्षण करने के लिए किस प्रकार का उपकरण प्रयोग करते हैं? तो वो है आपका right answer growler. Right answer क्या है आपका? ग्राउलर। अगला क्वेश्चन है, what is the purpose of tapes in winding. Winding में टेप का उद्देश्य, बहुत ही सिंपल एंड बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो वाइंडिंग में टेप का उद्देश्य होता है रैप द इंसुलेटर, मतलब जो कंडक्टर है उसे रैप करने के लिए, लपेटने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कई बार पूछा गया, what is the operation in the rewinding process. Rewinding प्रक्रिया में ये क्या है? तो ये ऑपरेशन आपका है removing of wedge. Right answer क्या है? रिमूविंग ऑफ वेजेज, यानी वेजेज को हटाना। 119, why the newly rewound armature must be preheated before varnishing. Varnishing से पहले नए रिवाउंड आर्मेचर को गर्म क्यों किया जाना चाहिए? तो हम गर्म इसलिए करते हैं कि जो मॉइस्चर है वो क्या हो, इसमें से बाहर निकल जाए। ये भी क्वेश्चन आपका 18 तारीख को पूछा गया था। अगला क्वेश्चन ये भी पूछा गया था, what the formula to calculate the slip of three phase squirrel cage induction motor. तो three phase squirrel cage induction motor की स्लिप की गणना करने का सूत्र है N slip is equal to N S minus N R. अगला क्वेश्चन रिपीटेड कई बार ये भी, what the type of AC motor stator winding. AC motor stator winding का प्रकार, तो ये प्रकार है आपका सिंगल लेयर बास्केट वाइंडिंग। क्या है? Single layer basket winding. Next, what the name of the starter symbol. Starter प्रतीक का नाम बताना है आपको। Star delta, rheostat, direct online starter या ऑटो ट्रांसफार्मर। तो ये है आपका स्टार डेल्टा स्टार्टर। कौन सा है? Star delta starter. एक ये भी क्वेश्चन आपका दो तरीके से पूछा जाता है, दोनों को हमने शामिल किया है। Which is the application of universal motor. Universal यानी सार्वभौमिक मोटर का अनुप्रयोग, तो वो होता है आपका फूड मिक्सर में, ठीक है। एंड यही क्वेश्चन आपका पूछा जाता है इस तरह से कि which type of single phase induction motor is used in food mixer, तो उसमें क्या सही होगा आपका? यूनिवर्सल मोटर, ठीक है। राइट आंसर दोनों में सेम ही रहेगा।
अगला क्वेश्चन है how alternators are rated. Alternator को कैसे रेट किया जाता है? के वी ए में, के डब्ल्यू, एम डब्ल्यू या के बी? राइट आंसर है आपका के वी ए। 264, ये भी कई बार पूछा गया क्वेश्चन, इवन 18 तारीख को भी सेकंड शिफ्ट में पूछा गया है। What is the name of the equipment that provides DC to the rotor of alternator? Alternator के रोटर को डीसी प्रदान करने वाले उपकरण का नाम क्या है? तो वो नाम है आपका एक्साइटर, हाँ एक्साइटर या उत्तेजक। बोनस क्वेश्चन, ठीक है, ये टोटल हैं 65 क्वेश्चंस। हमने सीरियल नंबर नहीं डाले क्योंकि उससे आप कंफ्यूज होंगे कहाँ के क्वेश्चंस हैं, इसलिए हमने बदले नहीं। ये टोटल हो गए आपके 65 क्वेश्चंस, ठीक है। एंड ये है आपका बोनस क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में करना। इसका सीरियल नंबर हमने कर दिया है हाइड, ठीक है। Which type of single phase motor used for hard disk drive? Hard disk drive के लिए किस प्रकार की सिंगल फेज मोटर का उपयोग किया जाता है? Stepper motor, repulsion motor, hysteresis motor या रिलक्टेंस मोटर। जो भी राइट आंसर हो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। एंड वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा। क्या आपको एक और सीरीज ऐसी चाहिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, तो हम ज़रूर बना देंगे। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। यहाँ पे आपको ITI की पढ़ाई के साथ साथ ITI की सभी तरह की अपडेट्स और जॉब और अप्रेंटिसशिप की भी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। Thank you very much.